Welcome to my YouTube channel. आज हम देखेंगे क्लास एट के साइंस का पहला पार्ट, जो हमारा है खाद्य उत्पादन, अर्थात खाद्य उत्पादन कैसे होता है या किस लिए हो रहा है। आदिकाल से लेकर वर्तमान समय तक समय समय के साथ कृषि कार्य विकसित होता गया, अर्थात जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे कृषि क्षेत्र में उन्नति होती चली गई। आदिकाल में मनुष्य कृषि के लिए अनेक प्रकार यंत्र का उपयोग करता था। आज आप देख रहे हैं कि कृषि क्षेत्र में बहुत सी उन्नति हुई है। कृषि से तात्पर्य मनुष्य के उपयोग के लिए पौधे उगाना या मवेशी पालन, अर्थात कृषि के अंतर्गत हमारा मनुष्य अपने उपयोग के लिए पौधे उगाता है, अर्थात भोजन के लिए या पशुओं को पालन करता है, ये सभी कृषि के अंतर्गत आते हैं। कुछ रोचक तत्व हैं जो हमारे कृषि या एग्रीकल्चर शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द एगर और कल्चर से हुई, जिसका अर्थ है क्रमशः खेत और देखभाल होता है, अर्थात खेत और देखभाल को ही कृषि कहते हैं। फसल किसी भूभाग अर्थात खेत में भोजन, वस्त्र या किसी अन्य उद्देश्य से उगाए गए पौधे को फसल कहते हैं। फसल शब्द का प्रयोग वास्तव में भूमि पर उगाए गए उत्पाद के लिए किया जाता है, अर्थात फसल से हमारा अर्थ यह हुआ कि भूमि पर जो फसलें उगाई जाती हैं या जो पेड़ पौधे उगाए जाते हैं वो सभी हमारी फसल के अंतर्गत आते हैं। कृषक अर्थात किसान अपने प्रयोग या लाभ कमाने के लिए विभिन्न प्रकार की खाद्य फसलें जैसे अनाज, साग सब्जी और फल उगाते हैं। प्राप्त उत्पादों के आधार पर फसल को हम अनाज, दलहन, तिलहन, कंद, मूल, रेशेदार फसल, शर्करा, नदी, नकदी फसल इत्यादि में वर्गीकृत कर सकते हैं। अर्थात किसान अपने लाभ के उद्देश्य के लिए फसलों को बहुत से भागों में बांट दिया गया है, जैसे अनाज, साग सब्जी, फल आते हैं। उसके आधार पर फसल को हम अनाज, दलहन, तिलहन, कंद, मूल, सब रेशेदार फसल, शर्करा, नकदी फसल इत्यादि में वर्गीकृत कर सकते हैं। आगे देखते हैं फसल के प्रकार और उसके उदाहरण। अनाज में हमारा गेहूं, चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा। दलहन में मटर, चना, अरहर, मूंग, मसूर, राजमा, सोयाबीन इत्यादि। तिलहन में मूंगफली, सरसों, नारियल, सूर्यमुखी, अरंडी, अलसी इत्यादि। कंद में आलू, अदरक। मूल में गाजर, मूली, शलगम, शकरकंद। रेशेदार फसल में कपास, जूट, नारियल। शर्करा फसल में हमारा गन्ना हुआ, चुकंदर। नकदी फसल में हमारा चाय, काफ़ी, रबड़, नारियल। बागवानी फसल देखते हैं हमारी उद्यान कृषि या बागवानी कृषि की वह शाखा है जिसमें साग सब्जियों, फल, फूल, सजावटी पौधों को उगाया जाता है। अर्थात बागवानी फसल के अंतर्गत हमारी साग सब्जी, फल, फूल और सजावटी पौधे आते हैं। कुछ बागवानी फसल इस प्रकार है आपके सामने।
पहला नंबर साग सब्जी, गोभी, टमाटर, आलू, बैगन, पत्ता गोभी, शलगम, चुकंदर आदि। फल में सेब, आम, अमरूद, पपीता, अंगूर, केला, अनानास, संतरा आदि। फूल में चमेली, गुलाब, चंपा, गेंदा, गुड़हल आदि। सजावटी पौधे में क्रोटन, बैगुन, बेलिया आदि। ये सभी हमारी बागवानी फसल के अंतर्गत आते हैं। मौसमी, मौसम के आधार पर भारत में होने वाली दो प्रमुख फसलें हैं, रबी और खरीफ। अर्थात हमारा जो भारत कृषि प्रधान देश है, उसमें हम ये देखना कि भारत में फसलें मौसम के आधार पर कितनी प्रकार की होती है, रबी और खरीफ। खरीफ फसल खरीफ फसल को ग्रीष्मकालीन फसल भी कहा जाता है, अर्थात गर्मी की फसल भी कहते हैं। इसकी बुआई जून में तथा कटाई अक्टूबर में होती है। उदाहरण धान, चावल, मक्का, कपास, मूंगफली इत्यादि। रबी रबी फसल को शीतकालीन फसल भी कहा जाता है। सामान्यतः इसकी बुआई नवंबर में तथा कटाई अप्रैल में होती है। यह फसलें मानसूनी वर्षा पर निर्भर करती हैं, जैसे गेहूँ, जौ, मटर आदि। इन फसलों को वर्षा की आवश्यकता नहीं पड़ती, अर्थात ये मानसूनी फसलें नहीं होती हैं जो शीतकालीन में उत्पन्न की जाती हैं। कृषि उत्पादन, फसल की अच्छी उपज के लिए कृषक एक सुनिश्चित ढंग से कई कार्य करते हैं, जिन्हें कृषि कार्य कहते हैं। कृषि कार्य को पूरा करने के लिए किसान कई प्रकार के यंत्रों का प्रयोग करते हैं। इन यंत्रों को कृषि यंत्र कहते हैं। जैसा कि आप दैनिक जीवन में देखे भी होंगे, ट्रैक्टर और भी अनेक प्रकार के कंबाइन, ये जो हमारे होते हैं कृषि कार्य के लिए कृषि यंत्र के अंतर्गत आते हैं। सबसे पहला कार्य हमारा है मिट्टी को तैयार करना, अर्थात सबसे पहला कृषक का कार्य होता है मिट्टी को तैयार करना। मिट्टी तैयार करना फसल की बुआई का पहला चरण है। चूँकि मिट्टी की ऊपरी परत की कुछ सेंटीमीटर परत ही पौधे के विकास में सहायक होती है, अतः इसे ढीला सा मुलायम करना आवश्यक हो जाता है ताकि इसमें पौधों के लिए जरूरी पोषक तत्व मिलाए जा सकें। इस प्रक्रिया को जुताई कहते हैं। अर्थात किसी फसल को बोने से पहले उसकी जुताई की जाती है, जिससे क्या हो, उसकी ऊपरी परत ढीला और मुलायम है, जिससे क्या हो, पौधों के लिए जो जरूरी पोषक तत्व चाहिए बीज के लिए वो उसे प्राप्त हो सके। यह लकड़ी या लोहे के हल से किया जाता है। बड़े खेतों में ट्रैक्टर से जुताई की जाती है, जबकि छोटे खेतों में जानवरों, बैल या भैंसों की मदद से भी जुताई की जाती है। यदि जुताई सूखे खेतों की की जाती है तो मिट्टी के बड़े बड़े टुकड़ों को बाद में पटरा अर्थात सुहागा की सहायता से महीन किया जाता है। अर्थात हमें देखना है जुताई से हमें क्या लाभ है, अर्थात किसान जुताई करता है उससे क्या उसे लाभ होता है। जुताई से लाभ, इससे सूक्ष्म जीव और कीड़ों के विकास में सहायता मिलती है, जिससे मिट्टी की उर्वरता बनी रहती है। मिट्टी के निचले स्तर में मौजूद खनिज तत्व ऊपर आ जाते हैं, इससे मिट्टी के अंदर स्थित हानिकारक कीट ऊपर आते हैं, जिससे उनके भक्षक उन्हें खा जाते हैं, खरपतवार उड़ जाते हैं। जुताई से मिट्टी ढीली और हवादार हो जाती है, जिससे पौधों की जड़ें नीचे तक जाती हैं। अगला पॉइंट है, मिट्टी में जल प्रवाह की क्षमता को बढ़ाती है। मृत कार्बनिक पदार्थ मिट्टी के नीचे दब जाते हैं, जो अपघटित होकर मिट्टी को उर्वरा बनाते हैं। जुताई के बाद मिट्टी को समतलीकरण किया जाता है।